नमस्कार, मैं हूं राघवेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं भारत एक्सप्रेस। उत्तर प्रदेश का प्रतापगढ़ का एक कस्बा है कुंडा। कहा जाता है कि कुंडा में होने वाले चुनाव ही नहीं, अपराध भी raja bhaiya की मर्जी के बिना नहीं होते। हालांकि raja bhaiya इसे किंवदंती भर मानते हैं, लेकिन इससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखते। इसी कुंडा में साल 2013 में सीओ के पद पर तैनात रहे जियाउल हक की हत्याकांड के मामले में वह बुरी तरह फंसते जा रहे हैं। वैसे तो एक समय में raja bhaiya के खिलाफ 50 से अधिक मुकदमे दर्ज हुए, लेकिन उन्होंने कभी भी इन मुकदमों को लेकर बयानबाजी नहीं की। हालांकि जियाउल हक के मामले में उनका नाम आया तो उन्होंने खुद ही सीबीआई जांच की मांग कर डाली। सीबीआई ने जांच की, लेकिन वो बेदाग निकले। इसके बाद उन्हें आरोपी बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अपील की गई और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को नए सिरे से जांच के लिए सीबीआई को आदेश दिए हैं। यानी जियाउल हक हत्याकांड मामले में raja bhaiya की मुसीबत बढ़ सकती है। आखिर क्या है जियाउल हक हत्याकांड की कहानी, आइए इसे समझने की कोशिश करते हैं। साल 2013 में 2 मार्च की दोपहर का समय था। कुंडा विधानसभा क्षेत्र के गांव बैंती में ग्राम समाज की जमीन की पैमाइश होनी थी। इस पैमाइश के दौरान ग्राम प्रधान नन्हे सिंह यादव के साथ गांव के ही कुछ लोगों की झड़प हो गई। इसमें दूसरे पक्ष के लोगों ने नन्हे को गोली मार दी। मौके पर मौजूद पुलिस ने नन्हे सिंह के परिजनों के साथ मिलकर उन्हें अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इतने में रात के 8 बज गए और पुलिस ने पोस्टमार्टम कराने के बजाय ग्राम प्रधान का शव अस्पताल में ही परिजनों को दे दिया। थोड़ी देर बाद पुलिस को अपनी गलती का एहसास हुआ तो सीओ जियाउल हक, कोतवाल सर्वेश मिश्रा समेत अन्य पुलिस वाले शव लेने गांव पहुंच गए, लेकिन वहां पहले से जमा भीड़ आक्रोशित हो गई और पुलिस पर हमला कर दिया। संयोग से पुलिस वाले जिस गली में भागे वह सक्रिय थी। इसमें आगे सीओ और कोतवाल थे, वहीं बाकी पुलिस वाले भी उनके पीछे भाग रहे थे। जब पुलिस वाले गली के मुहाने पर पहुंचे तो देखा कि पहले से भीड़ उनका इंतजार कर रही थी। उन्हें देखकर पुलिस वाले पलटकर भागने लगे। ऐसे में सीओ और कोतवाल सबसे पीछे हो गए। वहीं जब भीड़ की ओर से गोली चली तो सीओ को लगी और वहीं गिर गए। केस डायरी के मुताबिक प्रधान नन्हे सिंह के भाई सुरेश यादव ने सीओ जियाउल हक पर बंदूक के बट से वार किया। यह बंदूक लोडेड थी, इसलिए गोली चल गई और सुरेश के ही पेट में लगी। इससे उसकी मौके पर मौत हो गई। उसे गोली लगते देख नन्हे सिंह यादव के बेटे ने गोली चलाई, जिससे सीओ की मौत हुई। इस वारदात में 20 से अधिक लोग चश्मदीद गवाह थे। पुलिस ने इस मामले में कुल 4 एफआईआर दर्ज की थी। हालांकि इनमें किसी में भी raja bhaiya का नाम नहीं था। वहीं जिन लोगों का नाम एफआईआर में था उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। पुलिस इन सभी मामलों की जांच कर ही रही थी कि कुछ दिन बाद सीओ जियाउल हक की पत्नी परवीन आज़ाद थाने पहुंची और इस वारदात की साजिश में शामिल होने का आरोप लगाते हुए raja bhaiya और उनके सहयोगी गुलशन यादव, हरिओम श्रीवास्तव, रोहित सिंह और संजय सिंह उर्फ गुड्डू को नामजद करा दिया।
उस समय विधानसभा की बैठक चल रही थी और raja bhaiya लखनऊ में थे। उन्हें जैसे ही इसकी खबर मिली वह खुद आगे बढ़े और सीबीआई जांच की मांग की, खुद के लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने की भी मांग की। अब सीबीआई ने मामले की जांच करते हुए साल 2013 में ही ट्रायल कोर्ट में चार्जशीट लगा दिया था। हालांकि सीबीआई ने मामले में raja bhaiya की भूमिका को नकारते हुए कुल 14 लोगों को आरोपी बनाया था, लेकिन ट्रायल कोर्ट को सीबीआई की चार्जशीट पर भरोसा नहीं हुआ। इसके बाद मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचा, जहां कोर्ट ने साल 2022 में ट्रायल कोर्ट की आपत्तियों को खारिज करते हुए सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट ही स्वीकार की। इससे सीओ जियाउल हक की पत्नी को धक्का लगा और वह सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद माना जा रहा है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, इसलिए हाई कोर्ट के फैसले को रद्द करते हुए ट्रायल कोर्ट के फैसले पर ही मोहर लगा दी। कहा है कि सीबीआई को इस वारदात में raja bhaiya की भूमिका की पड़ताल नए सिरे से करनी चाहिए। दूसरी तरफ raja bhaiya ने कहा है कि वह बेगुनाह हैं। उन्होंने पहले भी कहा था कि मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। इस बात पर वह आज भी कायम हैं। उन्होंने एक निजी चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा कि वह खुद चाहते हैं कि सीबीआई जांच हो और असलियत बाहर आए। अब जान लीजिए कौन थे सीओ जियाउल हक। सीओ जियाउल हक मूल रूप से देवरिया जिले के नोनखार गांव के रहने वाले थे। साल 2012 में उनकी तैनाती कुंडा में हुई थी। उनकी पत्नी का आरोप है कि तैनाती की बात से ही सीओ पर raja bhaiya की ओर से दबाव बनाने की काफ़ी कोशिश की गई। खास तौर पर वह अपने खिलाफ दर्ज मुकदमों में सीओ का साथ चाहते थे। हालांकि raja bhaiya का कहना है कि सीओ जियाउल हक से उनकी केवल एक बार ही मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात में भी उनकी कोई खास बातचीत नहीं हुई थी।
डिप्टी एसपी जियाउल हक हत्याकांड के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने फिर से कह दिया है कि सीबीआई रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya की भूमिका की जांच करे। ये <clears throat> बहुत ही पेचीदा मसला है। ये 2 मार्च 2013 की घटना है। उस समय संभवतः सदन चल रहा था, रघुराज प्रताप यहाँ थे, लेकिन गांव में शाम को एक मर्डर हुआ, उसके बाद गांव में हिंसा हुई, फिर एक और मर्डर हुआ और जब डिप्टी एसपी वहाँ गए थाने के पुलिस के साथ, तो वहाँ पे इनकी भी हत्या कर दी गई। इस मामले में क्लोजर रिपोर्ट सीबीआई ने यहाँ दाखिल की थी। लोअर कोर्ट ने जांच जारी रखने का आदेश दिया था, लेकिन हाई कोर्ट ने उसे रोक दिया, जिसके खिलाफ डिप्टी एसपी की जो पत्नी है प्रवीण आज़ाद, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन मूव की थी और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है। अब इसका इम्पैक्ट राजनीतिक तौर पे सीधे तो कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन एक पुराना मसला ऐसा है जो अभी जांच की प्रक्रिया में फिर से शुरू हो जाएगा और इनकी भूमिका की जो जिसमें क्लोजर रिपोर्ट लग चुकी थी, अब उसमें नए तथ्य और कंटेंट क्या सीबीआई जुटा पाएगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। और raja bhaiya पहले ही कह चुके हैं कि वो इस भूमिका में पाक साफ हैं और सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट भी आ चुकी है। तो एक केस जिंदा है, उस केस में कोई नया कंटेंट आ सकता है तो शायद उसमें नई बात जुड़ सकती है। ख़ासतौर पे थोड़ा कुंडा के समीकरण बिगड़े हैं। तमाम ऐसे लोग जो उस समय रघुराज प्रताप जी के साथ थे वो अब उनसे अलग हो चुके हैं। उसमें जो सबसे बड़ा नाम है वो गुलशन यादव का है, जो कुंडा के उसमें नगर पंचायत अध्यक्ष थे। तो अब ये नए सिरे से जांच में अगर कोई नई बात आती है तब तो इनकी मुश्किलें बढ़ेंगी, लेकिन अगर जो जांच सीबीआई ने पहले की थी और जो तथ्य उनके पास थे अब उसमें नया वैल्यू एडिशन करना मुझे लगता है कि बहुत बड़ी चुनौती है। वैसे ये एक कॉम्प्लिकेटेड केस था और चूँकि गांव में ही पूरी घटना हुई थी, इसमें अब देखना है कि सीबीआई इस चैलेंज को किस तरह से पूरा करती है और इसका जो पॉलिटिकल इम्पैक्ट है रघुराज प्रताप सिंह पर क्या पड़ता है। रघुराज प्रताप सिंह अब अपनी पार्टी, उनकी जनसत्ता दल लोकतांत्रिक उनकी पार्टी है और वो अपनी पार्टी के नेता हैं, तो लोकसभा चुनाव भी करीब है तो शायद कुछ उसका असर दिखाई दे।
जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya एक बार फिर मुसीबतों के घेरे में हैं। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने जियाउल हक हत्याकांड में फिर से सीबीआई को जांच करने का आदेश दिया है और 3 महीने के अंदर क्लोजर रिपोर्ट दायर करने को कहा है। आपको बता दें कि 2 मार्च 2013 को कुंडा के एक ग्राम सभा में तत्कालीन DSP Ziaul-Haq की हत्या हुई थी, जिसमें आरोप raja bhaiya पर भी लगे थे। हालांकि सीबीआई जांच में raja bhaiya निर्दोष पाए गए थे, लेकिन उस घटनाक्रम के तत्काल बाद तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने raja bhaiya से इस्तीफा ले लिया था और वह मंत्री पद से हटा दिए गए थे। लेकिन सीबीआई जांच में बरी पाए जाने के बाद raja bhaiya को दोबारा मंत्री बना दिया गया था। सीबीआई रिपोर्ट में raja bhaiya भले निर्दोष पाए गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने एक बार फिर raja bhaiya की मुसीबतों को बढ़ा दिया है। अब देखने की बात होगी कि इस जांच में क्या सामने आता है।
इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लेकिन अन्य तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए भारत एक्सप्रेस के साथ। नमस्कार।